Rakshabandhan पर भाइयों को क्या मिठाई दी जाए, अगर आप भी इसी कश्मकश में हैं तो आज का वीडियो आपके लिए है। जी हाँ, हम यहाँ पर एक कटोरी बेसन और एक कटोरी घी से बनाने वाले हैं इतनी स्वादिष्ट और महँगी मिठाई कि उसे देखकर आप यही बनाना पसंद करेंगे। तो देखिए, मार्केट में महँगी महँगी मिठाइयाँ तो मिलती हैं, पर इतनी भीड़ होती है, साथ ही उसकी शुद्धता की कोई गारंटी नहीं होती। तो हम आपको आज एक ऐसी रेसिपी बताएँगे जो अगर आप बनाएँगे तो शुद्ध तो होगी, सुंदर तो होगी, साथ ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाली है। तो चलिए आपको बताते हैं कि इसे आपको कैसे बनाना है। Hey guys, welcome to Tadka with style. और एक कटोरी बेसन और घी की ये मिठाई रक्षाबंधन स्पेशल में आपके लिए। सो, पाँच मिनट में आज हम बेहद स्वादिष्ट बेसन की मिठाई बनाने वाले हैं और देखकर आपको आश्चर्य होगा कि इतनी फटाफट भी कोई मिठाई बनती है। अब खास बात इसमें यह है कि ये जो हमने एक कटोरी बेसन लिया है वो नॉर्मल बेसन नहीं है, वो है जो सिका हुआ बेसन बाजार में बहुत ही इजीली मिल जाता है। उसे सेकने में आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और ना ही ज़्यादा घी लगेगा। तो कल हमने जो रेसिपी डाली थी वो बेसन के लड्डू बनाए थे जो नॉर्मल बेसन की अच्छे से सिकाई हमने करी थी, पर आज इस सिका हुआ बेसन हम बाजार से लेकर आए हैं और इसकी फटाफट से मिठाई बनाकर हम आपको दिखाने वाले हैं। तो देखिए, यहाँ मैंने आधी कटोरी घी इसमें डाल दिया है। तो जैसा कि मैंने कहा, घी भी इसमें ज़्यादा नहीं लगता है। तो आधी कटोरी घी डालने के बाद ये एक कटोरी सिका हुआ बेसन हमने यहाँ डाला है। अब वैसे तो ये ऑलरेडी सिका हुआ है, आप इसमें गरम-गरम घी और शक्कर मिलाकर इसे तैयार कर सकते हैं, पर क्योंकि इसका स्वाद थोड़ा बढ़ जाए हम इसे एक से दो मिनट तक घी में भूनेंगे। सो फ्रेंड्स, किसी भी स्टोर पर आप पता कर सकते हैं राखी के आसपास ही ये सिका हुआ बेसन मिलता है। और इससे ये देखिए, दो ही मिनट में हमारा ये जो बेसन है इतना सुंदर कलर इसमें आ गया है। तो अगर हम नॉर्मल बेसन से इसे बनाते हैं तो कम से कम 15 मिनट तक मीडियम लो फ्लेम पर हमें इसकी सिकाई करनी पड़ती, पर क्योंकि ये बिल्कुल भी टाइम कंज्यूमिंग नहीं है तो ये सिका हुआ बेसन आप ज़रूर से इस राखी पर लाइए और इससे स्वादिष्ट मिठाई एकदम शुद्ध, टेस्टी एंड माइंड ब्लोइंग तैयार कर सकते हैं। तो देखिए, दो मिनट में ये अच्छे से हमारा बेसन सिक गया है। अब इसे हम दूसरे बर्तन में निकाल कर अच्छे से ठंडा कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, राखी पर कई तरह की मिठाई हम बाजार से लेकर आते हैं, पर घर पर अगर आप ये मिठाई इस बार अपने भाइयों को देंगे तो यकीन मानिए दिखने में तो बेहद सुंदर लगेगी, जो आपको आगे पता चल ही जाएगा, टेस्ट में भी बहुत ही अच्छी है। तो देखिए, सारे मिक्सचर को हम एक अलग से बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे जिसमें हम ये मिठाई बनाने वाले हैं। और थोड़ा सा ठंडा हो जाए, बिल्कुल भी ठंडा नहीं करना है, हल्का सा ये गुनगुना रहे तब हम इसमें बूरा मिलाएंगे। तो आप मत ये सोचिएगा कि हम पाउडर शुगर इसमें मिला लें उसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। बूरा को अच्छे से छान कर आप इसमें मिलाइए और बहुत ही स्वादिष्ट ये मिठाई बनने वाली है। तो एक कटोरी बेसन लगा था, आधा कटोरी घी लगा था।
और अब इस स्टेज पर हम बचा हुआ आधा कटोरी घी भी इसमें डाल देंगे। और शक्कर का अंदाज़ा ये है कि ये जो बूरा हमने ली है वो भी एक कटोरी ली है, तो तीनों की मात्रा बराबर होगी तो ये मिठाई एकदम परफेक्ट बनकर आएगी। तो अब इन तीनों चीज़ों को अच्छे से इकसार कर लेना है, अच्छे से मैश कर लेना है और बस हो गई ना हमारी मिठाई बनाने की तैयारी पूरी। तो कुछ नहीं करना है, आपको दो मिनट बेसन को सेकना है और फिर उसमें बूरा मिलाकर ये स्वादिष्ट मिठाई तैयार कर लेनी है। तो ये मिक्सचर हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे बादाम, आप चाहे तो आप पिस्ते भी डाल सकते हैं। और इसे और भी ज़्यादा फ्लेवरफुल बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा इलायची पाउडर। तो यहाँ आप मोटी इलायची भी डाल सकते हैं, उसका भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और बस ये अभी गुनगुनाई है तो फटाफट से इसकी मिठाई बनाकर तैयार कर लेंगे। तो अब आप इसके लड्डू बना सकते हैं, आप इसकी चक्की बना सकते हैं, पर यहाँ मैं इसे एकदम यूनिक सा शेप देने वाली हूँ। तो यहाँ मेरे पास एक छोटी सी गोल रिंग है जिसे बिस्किट वगैरह बना सकते हैं। तो देखिए पिस्ते और बादाम थोड़े से हमने यहाँ स्प्रिंकल कर दिए हैं, उसके ऊपर ये रिंग रख दी है और इसके ऊपर हम हमारा मिक्सचर है वो ऊपर तक भर देंगे। तो देखिए इसी तरह आपको भी बनाना है और एकदम बाजार से भी सुंदर मिठाई यहाँ आपकी बनकर तैयार हो जाएगी। तो देखिए बिल्कुल अच्छे से इसे दबा दबा के भर देंगे और जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है जो इसमें नहीं आ रहा है तो उसे स्क्रेप ऑफ कर देंगे इस तरह और एकदम नीट एंड क्लीन ये इस तरह एक टिकिया बना लेंगे। फिर इसे हल्के हाथ से, एकदम हल्के हाथ से प्रेस करेंगे और टर्न करके मैं बताती हूँ कितनी सुंदर मिठाई बाजार से भी ज़्यादा सुंदर यहाँ बनकर तैयार हो गई है। एंड वाव, लग रही है ना कितनी सुंदर। तो आप भी इसी तरह ये मिठाई घर पर बना सकते हैं। जैसे कि मैंने कहा, पता करिए कहाँ सिकावा बेसन मिलता है और फटाफट ये मिठाई बना लीजिए। नहीं तो कल बेसन के लड्डू की डाली थी तो घर के बेसन से भी आप वो रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। तो एक बार फिर देखिए, पिस्ते और बादाम नीचे रख दिए हैं, फिर इसमें हमारा मिक्सचर डाला है, ऊपर तक भर दिया है, दबा दबा कर भर दिया है, सारा एक्स्ट्रा पार्ट स्क्रेप ऑफ कर दिया है और फिर इस रिंग को इसमें से निकाल लिया है। तो इसी तरह सारी टिक्कियाँ हम यहाँ तैयार कर लेंगे। तो ये मिठाई झटपट तो बनती है, साथ ही टेस्ट में बहुत ही अच्छी होती है। और कल जैसे कि मैं बता रही थी, हमने बेसन के लड्डू की रेसिपी डाली थी और मैं आपको बताती हूँ कितने शानदार ये लड्डू बने थे। तो ये भी आप ट्राई कर सकते हैं, पर इसके लिए चैनल पर इस रेसिपी को देख लीजिए और बना लीजिए घर के बेसन से एकदम शानदार दानेदार हलवाई स्टाइल लड्डू। तो फिलहाल देखिए सारी टिक्कियाँ हमने बनाकर तैयार कर ली है और आप इसे अब डिब्बे में भरकर अपने भाइयों को rakhi के साथ गिफ्ट कर सकते हैं। सो होप आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी और फिर एक नई रेसिपी के साथ मिलेंगे यही Tadka With Style पर। टिल then खुश रहिए, अपना ध्यान रखिए एंड याद रखिएगा लाइफ इज ब्यूटीफुल। Bye bye.